नमस्ते दोस्तों ओल्ड is gold में आपका स्वागत। और स्वास्थ्य संबंधी चर्चा के अंदर आज हम लेके आए हैं टी सिक्स टी सिक्स यानी कि इसमें छह नुस्खे और ये टी सिक्स गरीबी नुस्खों से भरा है और जिनको लकवा और पैरालिसिस और वात व्याधि जिनके शरीर के अंदर है, खास करके लकवा और पैरालिसिस, अंग्रेज़ी में पैरालिसिस कहते हैं, हिंदी में लकवा और संस्कृत में पक्षाघात कहते हैं। यानी कि दो पक्ष होते हैं शरीर के अंदर और वो जब काम करना बंद कर देते हैं तो उसको पक्षाघात कहते हैं। तो लकवा कई तरह का होता है, पूरे शरीर का भी होता है और अंग विशेष का भी होता है और इसके अलावा अधिकतर कभी राइट का और कभी लेफ़्ट का होता है और बड़ी तकलीफ़ दे ये बीमारी है। तो लकवे के रोगी को सबसे पहले हम ये बता दें कि उसके खान पान के अंदर ठंडी चीज़ नहीं जानी चाहिए जिसकी तासीर ठंडी हो, जैसे दही, आइसक्रीम या फ्रिज का पानी, इस तरह कोई भी ठंडी तासीर की चीज़ का वो सेवन नहीं करे। इसका मतलब ये भी नहीं होता कि वो बहुत गर्म ही गर्म चीज़ का सेवन करे, ये भी नहीं। लेकिन अधिकतर लकवे के रोगी को एक तो ठंडे पानी से कभी नहीं नहाना चाहिए, गुनगुने पानी से नहाना चाहिए और सर्दियों के अंदर अपने शरीर का पूरा बचाव करना चाहिए। विटामिन डी सूर्य की रोशनी के अंदर सर्दियों में जितनी अच्छी मिलती है उसका कोई मुकाबला नहीं। घंटा आध घंटा अपने अंगग्रस्त को इसमें सूर्य की रोशनी में सेकें, उससे आराम मिलता है। और एक चीज हम बता देते हैं कि 21 दिन एक कांच की, लाल रंग की कांच की बोतल के अंदर, मेरी बात को ध्यान से सुनिएगा, ये सूर्य चिकित्सा का एक अंश है। लाल रंग की कांच की बोतल को आप तिल के तेल से अथवा सरसों के तेल से भर के रख दें और ऊपर से इतनी खाली रखें, नहीं तो शीशी फट जाएगी। और लकड़ी का कोर्क लगा दें और सुबह 10 बजे आप छत के ऊपर रखें और 5 बजे वहाँ से उठा करके और नीचे ला करके रख दें। और उसके नीचे लकड़ी का स्लीपर ही रहना चाहिए, ज़मीन का अर्थ नहीं मिलना चाहिए। ये क्रम आप 21 दिन तक करें, रोज उसी शीशी को लाएँ रखें, लाए रखें, लाए रखें, फिर आपका वो तेल तैयार है, लाल तेल तैयार है। और कैसी भी वात व्याधि हो, घुटनों का दर्द हो, सिर का दर्द हो, पेट में दर्द हो, छाती का दर्द हो, पीठ में दर्द हो, उंगलियों का और पैरों का दर्द हो और लकवा, लकवे के रोगी को उस तेल की पूरे शरीर के ऊपर मसाज करनी चाहिए, घुटनों पे भी मसाज करनी चाहिए, पीठ के ऊपर भी मसाज करनी चाहिए। ये तेल इतना बेहतरीन बनता है जिसकी कोई मिसाल नहीं। बस फ्री का नुस्खा है, थोड़ी मेहनत मांगता है। हाँ तो लकवे के रोगी को अपने खान पान के अंदर अदरक का सेवन करना चाहिए, लहसुन का सेवन करना चाहिए, शहद का सेवन करना चाहिए। इस तरह की चीज़ों का अपने खान पान में सेवन करें और ठंड से बचें और ठंडे पानी से न नहाएं। ये सब ध्यान में रखते हुए एक कब्ज को नहीं रहने दें। और मैं आपको गरीबी नुस्खे टी सिक्स के अंदर छह नुस्खे में लकवे के घरेलू आपको दूंगा, जो हर आदमी आसानी से, जो गरीब हैं, जो पैसे वाले भी हैं, कोई भी हो, जिनको प्यार है घरेलू नुस्खों से, वो इनको करें और लाभ उठाएं। ये मेरे बहुत काम में लिए हुए नुस्खे हैं, इनको कमजोर नहीं आके। हाँ तो टी सिक्स का पहला नुस्खा लकवा का, हाँ मैं बोलूंगा, आप लिखते जाइएगा। अंजीर दो नग और एलोवेरा का रस चार चम्मच और सौंठ पिसी हुई आधा चम्मच और काली मिर्च चौथाई चम्मच। मैं एक बार और बोलता हूं, अंजीर दो नग, एलोवेरा का रस चार चम्मच और सौंठ का पाउडर आधा चम्मच और काली मिर्च का पाउडर चौथाई चम्मच। इन सबको मिला करके और खाने से लकवा के अंदर बहुत आराम होता है। इस कोर्स को 21 दिन तक कर सकते हैं। हाँ, दूसरा नुस्खा, एलोवेरा का रस गुदे का 50 ग्राम, तिल्ली का तेल 100 ग्राम। तिल्ली के तेल के अंदर एलोवेरा का रस डाल करके और मंद आंच से आप उबालिए और जब मात्र तेल ही रह जाए तो उसको शीशी के अंदर भर के रख लेवें और इसकी मालिश करने से वात व्याधि, घुटनों का दर्द, कमर का दर्द और लकवा का रोगी को पूरे शरीर में मालिश करने से रक्त का संचार सही होकर के और लकवा ठीक होता है। इसकी मालिश लंबे समय तक कर सकते हैं। हाँ तो मैंने आपको दो नुस्खे बताए। नंबर तीन का नुस्खा, लहसुन की तीन कली छिलका उतार करके और एलोवेरा के गूदे के रस के साथ में खाने से, ये लिखते हैं संत की लकवा का रोग दो महीने के अंदर ठीक होता है। लहसुन की दो या तीन गोली इनको छील करके एलोवेरा के गूदे के रस के साथ खाने से लकवा दो महीने के अंदर ठीक होता है। और नुस्खा सुनिए आप, शहद चार चम्मच, एलोवेरा का रस चार चम्मच, ये सुबह सुबह मॉर्निंग में बिना कुछ खाए पिए बासी मुँह इसका सेवन करने से, खाने से लकवा ठीक होता है। ये आप 21 दिन कर सकते हैं। शहद चार चम्मच और एलोवेरा का रस चार चम्मच सुबह सुबह ही पी लें। और सुने आप, एक चम्मच सर्पगंधा का चूर्ण और 10 ग्राम एलोवेरा का गूदा के साथ, यानी कि एक ग्राम सर्पगंधा का चूर्ण 10 ग्राम एलोवेरा के गूदा का साथ खाने से लकवा ठीक होता है हर तरह का। और इसके साथ लकवे वाले को प्राय हाई बीपी होकर के लकवा होता है, इसके साथ बीपी भी लो होगा और लकवा भी ठीक होगा। लेकिन इस प्रयोग का ये ध्यान रखें कि ये जो सर्पगंधा है ये थोड़ा बीपी को कम करती है, तो थोड़ा बीपी को मद्देनजर रखते हुए इस नुस्खे को आप इकतीस दिन कर सकते हैं। एक चम्मच सर्पगंधा का चूर्ण और 10 ग्राम एलोवेरा का गूदा, इनको मिला करके खाने से लकवा ठीक होता है और हाई ब्लड प्रेशर भी ठीक होता है। 21 या इकतीस दिन कर सकते हैं। सर्पगंधा का चूर्ण आपको आयुर्वेदिक दुकान में बना हुआ मिलेगा। और टी सिक्स का आखिरी नुस्खा, जो पूरे शरीर में लकवा हो और लकवे के साथ में जॉइंट पेन हो, यानी कि घुटनों का दर्द हो, कोहनी का दर्द हो अथवा गठिया का दर्द हो, तो चमलाई के पत्तों का रस दो चम्मच, चमलाई एक सब्जी होती है ऐसी पत्तीदार, बहुत स्वास्थ्यवर्धक सब्जी होती है। चमलाई के पत्तों का रस दो चम्मच और एलोवेरा का गूदा 20 ग्राम और अदरक का रस एक चम्मच, इनको मिला करके गरम गरम करके और इसको जोड़ों के ऊपर मजबूती के साथ लगावें और इसको पीवें। दोनों इसके प्रयोग हैं। देखिए मैं एक बार फिर बोलता हूं, चमलाई के पत्तों का रस दो चम्मच, एलोवेरा का गूदा 20 ग्राम और अदरक का रस एक चम्मच मिला करके गरम करके एक तो इसको आप पी सकते हैं और आपकी अगर इच्छा हो तो इनकी मसाज करने से आपके जोड़ों का दर्द भी ठीक होता है। तो दोस्तों मैंने एक दो तीन चार पाँच छः टी सिक्स के अंदर लकवा का आज मैंने आपको घरेलू और बहुत ही सस्ता ये नुस्खा दिया है और इन नुस्खों को आप काम में लीजिए, कहीं कोई किसी नुस्खे का कोई साइड इफेक्ट नहीं और आपको निश्चित आराम मिलेगा। मैं ईश्वर से प्रार्थना करता हूं कि ये नुस्खा आपको लाभकारी हो। और दोस्तों जिनको आराम मिलता है वो कमेंट्स बॉक्स के अंदर अवश्य लिखें ताकि और दूसरे भाई भी इसका लाभ उठा सकें। टी सिक्स का प्रयोग कीजिए और लकवा से छुटकारा पाइए और मेरे वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक्स.